Ex girlfriend का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। एक्स का मतलब होता है पूर्व या जो पहले थी अब नहीं है, और गर्लफ्रेंड का मतलब होता है प्रेमिका। तो किसी भी व्यक्ति की कोई पहले प्रेमिका रही है, पहले गर्लफ्रेंड रही है, अब वो गर्लफ्रेंड नहीं है, तो उसको हम उसकी Ex girlfriend कह सकते हैं। यानी कि जैसे आपने सुना होगा एक्स वाइफ या एक्स हस्बैंड, तो कोई भी व्यक्ति किसी रिलेशनशिप में पहले रहा है अब नहीं है, तो उसके लिए ई एक्स एक्स का इस्तेमाल करते हैं। यानी कि an ex girlfriend refers to a woman who was previously in a romantic और dating relationship with someone but is no longer in that relationship. यानी कि कोई भी लड़की जो पहले एक रिलेशनशिप में थी, पहले उसकी गर्लफ्रेंड थी, अब नहीं है, तो उसको हम Ex girlfriend कहते हैं। यानी कि the term ex is a prefix derived from the Latin word E X meaning out of और फॉर्मर। यानी कि ई एक्स का मतलब भी लैटिन में फॉर्मर या आउट ऑफ होता है, यानी कि जो अब नहीं है या पहले था। Indicating that the person is a former girlfriend, यानी कि वो पहले गर्लफ्रेंड थी अब नहीं है। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैं और मेरी पूर्व प्रेमिका एक ही स्कूल में पढ़ते थे, तो आप कह सकते हैं my ex girlfriend and I use to go to the same school. My ex girlfriend and I use to go to the same school. या अगर आप ये कहना चाहें कि सारा और उसकी पूर्व प्रेमिका ने सौहार्दपूर्ण तरीके से अलग होने का फैसला किया, तो आप कह सकते हैं Sara and her ex girlfriend decided to part ways amicably.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।